नीतिव चन्सोला, 28-33 तक टेड़ा मनुष्य बहुत जगड़े को उठाता है और कानाफूसी करने वाला परम मित्रों में भी फूट करा देता है. उपद्रभी मनुष्य अपने परोसी को फुसला कर कुमार्ग पर चलाता है. आंक मूनने वाला छल की कलपनाई करता है और उं नीतिव चन्सात्रा, 1-4 तक चैन के साथ सूखा टुकड़ा, उस घर की अपेक्षा उत्तम है जो मेलबली पशुओं से भरा हो परन्तु उसमें जगड़े रगड़े हों. बुद्धी से चलने वाला दास अपने स्वामी के उस पुत्र पर जो लज्जा का कारण होता है प् प्रेरितों 28, 17-31 तक तीन दिन के बाद उसने यहुदियों के प्रमुक लोगों को बुलाया और जब वे इकठे हुए तो उनसे कहा, हे भायो, मैंने अपने लोगों के या बापदादों के व्यवहारों के विरोध में कुछ भी नहीं किया, तो भी बंदी बनाकर यरुशल से रोमियों के हाथ सौपा गया, उन्होंने मुझे जांच कर छोड़ देना चाहा, क्योंकि मुझ में मृत्यू के योग्य कोई दोश न था, परन्तु जब यहुदी इसके विरोध में बोलने लगे, तो मुझे कैसर की दोहाई देनी पड़ी, यह नहीं कि मुझे अपने ल परन्तु तेरा विचार क्या है? वही हम तुझ से सुनना चाहते हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि हर जगह इस मत के विरोध में लोग बातें करते हैं. तब उन्होंने उसके लिए एक दिन ठहराया, और बहुत से लोग उसके यहां इकठे हुए, और वह परमेश्वर के राज् के कहने पर चले गए. पवित्रा आत्मा ने यशाया भविशिद्वक्ता के द्वारा तुम्हारे बापदादों से ठीक ही कहा, जाकर इन लोगों से कह, कि सुनते तो रहोगे, परंतु न समझोगे, और देखते तो रहोगे, परंतु न भूजोगे, क्योंकि इन लोगों का परमेश्वर के इस उद्धार की कथा अन्यजातियों के पास भेजी गई है और वे सुनेगे। जब उसने यह कहा तो यहुदी आपस में बहुत विवाद करने लगे और वहां से चले गए। वह पूरे दो वर्ष अपने भाड़े के घर में रहा और जो उसके पास आते थे उ यरूशलेम में 55 वर्ष तक राज्य करता रहा और उसकी माता का नाम है पसीबा था। उसने उन जातियों के घिनोने कामों के अनुसार जिनको यहोवा ने इसराइलियों के सामने देश से निकाल दिया था। वह किया जो यहोवा की दृष्टी में बुरा था। उसने उन उ नाम रखूंगा। वरन यहोवा के भवन के दोनों आंगनों में भी उसने आकाश के सारे गनों के लिए वेदिया बनाई। फिर उसने अपने बेटे को आग में होम करके चड़ाया और शुबह शुब मुहूर्तों को मानता और टोना करता और उजों और भूत से दिवालों से कहा था इस भवन में और यरूशलिम में जिसको मैंने इसराइल के सब गोत्रों में से चुन लिया है। मैं सदैव अपना नाम रखूंगा और यदि वे मेरी सब आग्याओं के और मेरे दास मूसा के द्वारा दी हुई पूरी व्यवस्था के अनुसार करने की चौकसी कर था। इसलिए यहोवा ने अपने दास भविशिद वक्ताओं के द्वारा कहा यहुदा के राजा मंशे ने जो ये ग्रिनित काम किये और जितनी बुरायां इमोरियों ने जो उससे पहले थे की थी उनसे भी अधिक बुरायां की और यहुदियों से अपनी बनाई हुई मू पर डाली है और जो साहुल मैंने अहाब के घराने पर लटकाया है वही यरूशिलिम पर डालूंगा और मैं यरूशिलिम को ऐसा पोच्छूंगा जैसे कोई थाली को पोच्छता है और उसे पोच्छ कर उलट देता है। मैं अपने निजभाग के बचे हुऊं को त्याग कर शत्रूं के हाथ कर दूनगा और वे अपने सब शत्रूं के लिए लूट और धन बन जाएंगे। इसका कारण यह है कि जब से उनके पुर्खा मिस्र से निकले तब से आज के दिन तक वे वह काम करके जो मेरी द्रिष्टी में बुरा है, मुझे क्रोध दिलाते आ रहे मंश्ये ने न केवल वह काम करा के यहुदियों से पाप कराया, जो यहोवा की द्रिष्टी में बुरा है, वरन निर्दोशों का खून बहुत बाहाया, यहां तक कि उसने यरुशिलिम को एक सिरे से दूसरे सिरे तक खून से भर दिया. मंश्ये के और सब काम जो उसने किये और जो पाप उसने किये, वो सब क्या यहुदा के राजाओं के इतिहास की पुस्तक में नहीं लिखा है. अंत में मंश्ये अपने पुर्खाओं के संग सो गया और उसे उसके भवन की बारी में जो उज़े की बारी कहलाती थी मिट्टी दी गई और उसका पुत्र आमोन उस और जिन मूरतों की उपासना उसका पिता करता था, उनकी वह भी उपासना करता और उन्हें दंडवत करता था. उसने अपने पित्रों के परमेश्वर यहोवा को त्याग दिया और यहोवा के मार पर न चला. आमोन के कर्मचारियों ने विद्रोह की गोष्ठी करके राजा को उसी के भवन में मार डाला. तब प्रजा के लोगों ने उन सभों को मार डाला, जिन्होंने राजा आमोन के विरुद्ध विद्रोह की गोश्टी की थी, और लोगों ने उसके पुत्र योशया को उसके स्थान पर राजा बनाया. आमोन के और काम जो उसने किये, वह क्या य योश्ययाह राज्य करने लगा, तब वह आठ वर्ष का था, और यरूशलिम में 31 वर्ष तक राज्य करता रहा। उसकी माता का नाम यदीदा था जो बुसकतवासी अदाया की बेटी थी। उसने वह किया, जो यहोवा की दृष्टी में ठीक है और जिस मार्ग पर उसका मूल पुरुष डाउद चला ठीक उसी पर वह भी चला, और उससे न तो दाहिनी और और न बाहिनी और मुडा। अपने राज्य के 18 वे वर्ष में राजा योश्ययाह ने असलियाह के पुत्व शापान मंत्री को जो मशूल लाम का पोता था, यहोवा के भवन में यह कह कर भेज इसलिए कि उसमें जो कुछ तूटा फूटा हो उसकी वे मरम्मत करें। अर्थात बढ़ियों, राजमिस्ट्रियों और संगत राशों को दें और भवन की मरम्मत के लिए लकड़ी और गड़े हुए पत्थर मोल लेने में लगाएं। परंतु जिनके हाथ में वह चांदी स भवन में मिली, उसे तेरे कर्मचारियों ने थेलियों में डालकर उनको सौंप दिया जो यहोवा के भवन में काम कराने वाले हैं। फिर शापान मंत्री ने राजा को यह भी बताया, हिलकिया ह्याजक ने उसे एक पुस्तक दी है। तब शापान उसे राजा को पढ़कर पुस्तक जो मिली है, उसकी बातों के विशे तुम जाकर मेरी और प्रजा की और सब यहूदियों की ओर से यहोवा से पूछो, क्योंकि यहोवा की बड़ी ही जलजलाहट हम पर इस कारण भरकी है, कि हमारे पुर्खाओं ने इस पुस्तक की बाते न मानी की जो कुछ हमारे ल यहोवा यो कहता है कि जिस पुरुष ने तुम को मेरे पास भेजा, उससे यह कहो, यहोवा यो कहता है कि सुन, जिस पुस्तक को यहूदा के राजा ने पड़ा है, उसकी सब बातों के अनुसार मैं इस स्थान और इसके निवासियों पर विपत्ती डालने पर हूँ. उन ल यहोवा के सामने अपना सिर जुकाया, और अपने वस्तरफ आड़ कर मेरे सामने रोया है, इस कारण मैंने तेरी सुनी है, यहोवा की यही वानी है. इसलिए देख, मैं ऐसा करूंगा कि तू अपने पुर्खाओं के संग मिल जाएगा, और तू शांती से अपनी कबर को पह जाया जाएगा, और जो विपत्ती मैं इस स्थान पर डालूंगा, उसमें से तुझे अपनी आँखों से कुछ भी देखना ना पड़ेगा. तब उन्होंने लौटकर राजा को यह संदेश दिया.